कोरियन रामा सीरीज को आप लोग इतना प्यार और सपोर्ट देते हो कि मजबूर हो जाते हैं इसके नेक्स पार्ट लाने के लिए और क्यों ना लाइक कोरियन रामा सीरीज की खासियत ही होती है ये अपनी लेंद को जरा सा भी आपको फील नहीं होने देते चाहे कि इतनी भी लंबी हो एक बार देखना चालू करते हैं तो इनकी ब्यूटिफुल खटी मीटी रोमांस और लव स्टोरी वाली दुनिया में घुसते चले जाते हैं हम खुद इनकी सीरीज को देखना चालू करते हैं तो मेरा यकिन मानिये उस दिन का मेरा कोई काम ही नहीं होता क्योंकि देखते देखते कब सीरीज के इमोशन से कनेक्ट हो जाते हैं पता ही नहीं चलता एक अपना सा लगाव लगने लगता है कि आपके साथ भी ऐसा होता है कमिंट में चरूर बताइएगा तो आज के रिभ्यू में हम लाए हैं टॉप 10 मोस्ट पॉपुलर कोरियन डामा सीरीज पार्ट 5 अप सीरीज से निकल ही नहीं पाईएगा वीडियो शुरू करने से पहले आप से एक रिक्पेस्ट है भाई लोग, आप लोग वीडियो देख कर चले जाते हो सब्सक्राइब नहीं करते हो वीडियो अच्छा नहीं लगता तो कमिट में जरूर बताए क्यों अच्छा नहीं लगता हम उसे सुधार करेंगे हमें खुसी होगी प्लीज वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबाईएगा तो चलिए कोरिया की रोमांस की दुनिया में च सीरीज की स्टोरी कोरिया की सबसे बड़े बेसबॉल प्लेयर को एक साल के लिए जेल हो जाता है सिरीज की सबसे खास बात है एक सेलिबरिटी को अचानक से एकदम से सिधा जेल के अंदर उने किन किन प्रोबलम को फेस की सतरा से अपने आपको वहाँ एर्जेस्ट करते हैं इस टॉपिक को डारेक्टर नहीं इतने बारिके और सटिक टाइमिंग के साथ हमारे सामने रखा है कि सच में मानना पड़ेगा उपर से सारे कारेक्टर की एक्टिंग की वज़से हम सिरीज से लास्ट तक कनेक्ट रहते हैं जिने character के depth में जाना पसंद नहीं तो उन्हें ये series का lane थोड़ा खीचा हुआ लग सकता है, जो इस series का सबसे बड़ा negative point है, series आपकी पूरा patience को मांगती है, बाकी आप series से connect हो गए तो आप पूरा देख कर ही छोड़ोगे, इसे आप Netflix पर देख सकते हैं, और हिंदी में playflix पे, आज तक हमने कई डॉक्टर उपे बेज series देखी, पर इस series का बात ही कुछ और है, series में कुछ नहीं और fresh देखने को मिलता है, ऐसे ही ये number six की Korean drama series जो आपको series से नजरे हठाने ना देगी, 2014 की super hit romance drama के साथ emergency couple, series की story एक divorce couple की है, जीने सपना होता है एक डॉक्टर बनने का, कुछ टाइम बाद unfortunately एक ही hospital में ये दोनों को अपोइंट किया जाता है, उसके बाद से सुरू होता है इस series का interesting storyline कैसे दोनों की दूसमनी धीरे धीरे करके प्यार में बदलती है, ये बिल्कुल मत समझिएगा कि आम टिपिकल Korean drama की तरह होगा, इसके खटी मिठी आप stone love story देखकर आप series में घुशते चले जाओगे, और last तक आते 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 आपके अंदर प्यार की emotion भर जाएगी, अगर आप Korean romance drama के die-hard fan हैं तो इस series को कभी भी miss मत करियेगा, नमबर 5 से पहले bonus नमबर 1 की series एक दम गजनी वाला love story, हम audience के बीच super hit Korean drama one of the best romance drama के साथ 2015 की kill me hill me, series में हमारा hero को multiple personality disorder होता है जिसके वज़े से उन्हें कुछ भी याद नहीं रहता, ऐसी masterpiece series को miss की हैं तो अभी जाकर देखिए और खुशी की बात है इसे आप MX player पे फिरी में हिंदी में देख सकते हैं, नमबर 5 की series आपको emotional level पे जाकर hit करेगा, एक गलती आपको पूरी जिन्दी पर कोशा जाता है, ये बिल्कुल मत समझेगा कि series नमबर 5 पे है तो अच्छा नहीं है, इस list की सारी series एक से बढ़कर एक है, तो आप एक भी series को miss की हैं तो पहले उसे जाकर देखिए, 2018 की blockbuster hit crime drama के साथ हाइड एंड जी, series first episode से ही suspense build up करती है, जिसके वज़ा से हम series से excited रहते हैं, एक adopt की गई लड़की को हम सभी जानते हैं कि adopted लड़की को family में हर कोई का प्यार नहीं मिलता, एक लड़की जिसने कोरिया की सबसे बड़ी company को खड़ा किया, एक दम से उन सारी facility को बंद कर दिया जाय और उसे पागल खाने में डाल दिया जाय तो आप क्या करिएगा, ये series self defense का अच्छी मतलब सिखा जाती है, ऐसे series को सिर्फ देखनी नहीं feel करनी चाहिए, और खुशी की बात है, इसे आप हिंदी में free में MX player पे देख सकते हैं, नमबर 4 की Korean series आपको अच्छी तरह से समझा देगी, ककेला इंसाना केले रहते रहते उसकी life बच से बत्तर कैसे बन जाती है, 2018 की कुछ हटकर रोमान ड्रामा के साथ गुडबाई टू गुडबाई, सीरीज की concept हमारे लिए कुछ हटकर experience था, जो सायद हम कभी भूला न पाए, सीरीज की सबसे बड़ा खासियत था इसके fresh और heart-touching storyline, डारेक्टर ने हाई से लेकर गुडबाई तक की एक relation की बीच की moment को एकदम 60 point पकड़ कर उसके dark side हमारे सामने रखा है, बस इसलिए ये सीरीज हमारे लिए best था, अगर आप रोमान ड्रामा के साथ कुछ हटकर नया देखना चाहते हैं, ये सीरीज को आपको definitely एक बड़ तो try ज़रूर करना चाहिए, must watch for all die heart Korean drama सीरीज, नमबर 3 से पहले bonus नमबर 2, अगर आप sweet such storyline जिसमें comedy के साथ sweet love story देखना चाहते हैं, जो आपकी time को feel ना कराए, तो ये सीरीज आपको अच्छी तरह से entertain करेगी, नेटफ्लिक्स के हाली में release वी 2021 की romance comedy के साथ, so not watch it, सीरीज हिंदी में available है, आप देख सकते हैं, नमबर 3 की drama series देखने के बाद पता चला कि सच में Korea की romance drama series का कोई तोड नहीं, एक छोटी concept को लेकर इतने बारिके से हमारे सामने रखते हैं कि सच में कमाल का होता है, सीरीज की interesting storyline है, सीरीज की lead actress पहाड़ी पे रहने वाले एक लड़के को contract husband बना कर ले आती है, उसके बाद से start होता है, सीरीज की खटी मीटी love moment, जो सच में आपको एक अलग ही romance वाली दुनिया में ले जाएगी, इस interesting drama सीरीज को कभी भी मिश मत करिएगा, आपको मज़ा आजाएगा, सीरीज हिंदी में available हैं आप देख सकते हैं, नामबर टू की सीरीज अगर आप साथियों से चलती आ रही है तिहासिक love story देखना चाते हैं, तो ये सीरीज अपने beautiful, heart-touching storyline से आपका दिल जित लेगी, 2012 की romance drama के साथ rough tough prince, वो drama series काफी अच्छी होती है जिसमें पहले जनम का एतिहासिक love story हो, कोरिया की prince 300 साल के 21st century में अपने सहजादी को अंजाने में मिलता है, सीरीज की romantic theme और storyline से सीरीज आपको अपने seat से हिलने नहीं देगी, कुछ time इस सीरीज को देने के बाद आपको definitely इस सीरीज के emotion से फ्यार हो जाएगा, आपको my love from another star वाली feeling कराएगी, ऐसी सीरीज में मेरे नजर में सिर्फ सीरीज नहीं emotion है, इसे आप miss मत करियेगा, नमबर वन से पहले bonus नमबर थी की सीरीज, हर Netflix Korean सीरीज की तरह कुछ अलग और fresh, ओडियन्स के बीच सूपर हिट Netflix की one of the best romance drama के साथ 2021 की वेशन जो, ये सीरीज आपको हर एक angle से entertain करेगी, बस दुख का बात है कि ये सीरीज सिर्फ English सब्टाइटल में available है, लेकिन फिर भी ये सीरीज को कुछ टाइम देने के बाद आपको feel ना होने देगी, अगर content में दम है तो चाहे कोई भी language में हो देखेंगे जरूर, इसे आप Netflix पे English सब्टाइटल के साथ देख सकते हैं, नमबर वन की ड्रामा सीरीज यार, पूछो मत ये ड्रामा सीरीज देख लिया, तो Forensic और Murder Investigation में आप आधी PhD कर लोगे, 2018 की Blockbuster Hit Crime ड्रामा के साथ Partner of Justice, अगर आप Brutal तरीके से Murder Suspense Mystery अपने स्वैग में investigation देखना चाते हैं, तो ये सीरीज आपको हर बल एक्साइट रखेगी, और उपर से कोरिया की हो तो एक दम पूछिए मत आग बन करके देखना चालू करिए, एक Female Prosecutor अपने Forensic Team के साथ मिलकर कैसे किसी कातिल अपरादी को सजा दिलाने के लिए अपनी पूरी ताकत लगा देते हैं, मेरे हिसाब से One of the Best Code Korean Drama सीरीज है, सीरीज की सबसे खास पॉइंट है, इसके ट्विस्ट हैं वक्त पे जाकर एक ट्विस्ट पूरी खेल पलड़ देता है, अगर आप Hollywood सीरीज लूसिफर के फैन हैं तो ये सीरीज आपको डेफिनेटली देखनी ही चाहिए, ऐसे ही कमाल की और इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, आप लोग वीडियो देखकर बीना सब्सक्राइब किये चले जाते हो, बुरा बहुत लगता है, प्लीज वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब कर पेल आइकन को जरूर दबाईएगा थैंक यू फॉर वाचिंग टेक केर